तो आज मैं अपने दोस्त के साथ अपनी नई नवेली महिंदरा थार लेके पाड़ी की तरफ अफ रोडिंग करने आया था पिजूर आगे जाने के बाद हमें दिखाय देता है सामने की तरफ लेंड स्लाइड हुआ है जिसकी वज़ें से रास्ता ब्लॉक हो गया है ये देखने के बाद मैं अपनी थार से नीचे उतर के अगल बगल कोई अच्छा सा रास्ता देखने जा रहा था तभी पास में खड़ा एक वरकर मेरे से बोलता है अरे बच्चे इदर कोई रास्ता नहीं है अगर तुझे में रूट पे जाना है तो तुझे ये नदी पार करके उस पार जाना पड़ेगा कुछ दिर बाद रास्ता मिल जाएगा ये सुनते ही मेरा दोस्त बोलता है ये हुई ना बात तुझे बोलता है तेरी गाड़ी जादा पौरफूल है आज देखी लेते हैं तेरी पौरफूल है या मेरी फिर मेरा दोस्त अपनी स्कारफियों को पानी में उतार देता है पुछ दूर आगे जाने के बाद उसके गाड़ी के इंजन में पाणी बढ़ जाता है। जिसकी वज़े से वह बंद चाती है। फिर में अपनी थार पे पूरा भरोसा रखते हुए, उसे पानी के अंदर घुशा दिता हूं। दूर आगे दाने के बाद मेरी थार रुकने लगती है फिर में इंजन का सारा पाउन लगाते हुए किसी ना किसी तरह करके नदी के इस पार राही जाता हूं इसी बात पर वीडियो के लाइक करके कमेंड में थार रोपी लिखना तो बनता है